अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं उर्दू का अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर 26, जिसका नाम है Zajbae ishq। ठीक है, ये एक मसनवी है। इस मसनवी का आप लोगों को एक छोटा सा टुकड़ा पढ़ना है, इसके पहले वाले वीडियो की तरह। मतलब ये जो Zajbae ishq है वो एक तरीके का पूरा फिल्म है और फिल्म आप लोगों को पूरा नहीं देखना है, उसका एक छोटा सा टुकड़ा पार्ट देखना है। Iqtabaas मतलब होता है पार्ट, अंग। ठीक है, तो Zajbae ishq मसनवी है, इस पूरा मसनवी को आप लोगों को नहीं पढ़ना है, इसके अंग को पढ़ना है, पार्ट को पढ़ना है। एक छोटा सा पार्ट आप लोगों के बुक में दिया है, उसको पढ़ना है। उसको पढ़ने से पहले ज़रा मुसन्निफ़ की तरफ देख लेते हैं, उनके बारे में कुछ जान लेते हैं, क्योंकि एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ देता है तो उनके बारे में भी जानना ज़रूरी है। देखिए, Zajbae ishq मसनवी नाम के चैप्टर का जो राइटर है यानी कि मुसन्निफ़ है वो है gulam hamdani mashafi। क्या नाम है? gulam hamdani mashafi, याद रखिएगा। इनका जो रियल नेम है वो सिर्फ gulam hamdani नाम है, इनका तखल्लुस है मसहफ़ी। मतलब ये अपने शेर व शायरी में जो नाम इस्तेमाल करते हैं वो मसहफ़ी है, इसीलिए gulam hamdani और लास्ट में तखल्लुस लगाते थे तो gulam hamdani mashafi के नाम से फेमस हो गए, मशहूर हो गए। ठीक है, अगर बात करें इनकी पैदाइश की तो इनका जन्म हुआ था 1748 ईस्वी को अमरोहा में। अमरोहा नाम का कोई जगह है यूपी में, वहाँ पर इनकी पैदाइश हुई थी। इब्तदाई तालीम उन्होंने अमरोहा में ही हासिल की, मतलब प्रारंभिक शिक्षा उन्होंने अमरोहा नाम की जगह पर ही, जहाँ पर वो पैदा हुए थे वहीं पर हासिल हुआ उनका। gulam hamdani के जो शागिर्द हैं यानी कि स्टूडेंट, शागिर्द मतलब मैं बताई थी ना स्टूडेंट, तो वो है मीर ज़मीर, मीर खलीक, आतिश लखनवी, ऐसे बहुत सारे लोग मतलब gulam hamdani mashafi के स्टूडेंट थे। ये सब क्या है, स्टूडेंट है, इनके स्टूडेंट है, gulam hamdani के शागिर्द है वगैरह वगैरह, बहुत सारे इनके स्टूडेंट थे। कुछ ही स्टूडेंट्स का मैं नाम लिख दी हूँ। ठीक है, gulam hamdani का मशहूर इश्किया मसनवी, मतलब इश्क व मोहब्बत का मसनवी ये लिखा करते थे, वो उसमें से जो सबसे ज़्यादा मशहूर हो गया वो था बहरुल मोहब्बत, जो कि बहुत ज़्यादा मशहूर, मतलब इसको बहुत ज़्यादा लोग पसंद किए। ठीक, इनकी दूसरी मसनवी है, मतलब ये बहुत सारे मसनवी लिखे और मसनवी किसे कहते हैं मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ इसके पहले वाले वीडियो में, तो ये मत देखकर कंफ्यूज होइएगा कि मसनवी किसे कहते हैं, वहाँ से जा, जाकर देख लीजिएगा। ठीक है, तो मसनवी इन्होंने बहुत सारी मसनवी लिखी, जैसे कि सर्दी, तिफ़्ले हिजाम, अजवाइन, गरीब खाना मसफ़ी, मोदी खाना, खटमल नामा वगैरह वगैरह, इन्होंने बहुत सारी मसनवियाँ लिखी थी। लेकिन जो इश्किया मसनवी था वो था बहरुल मोहब्बत, जो बहुत ज़्यादा मशहूर हो गया। ठीक है, इनका इंतकाल हुआ 1824 ईस्वी को। और ये हो गया gulam hamdani के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब हम लोग इस Zajbae ishq नाम के मसनवी के एक iqtebas को पढ़ेंगे, मतलब समझेंगे। मैं बुक लेकर नहीं समझाऊंगी क्योंकि बुक लेकर अगर मैं एक एक लाइन पढ़कर समझाऊं तो वीडियो लंबा हो जाएगा और बेकार में टाइम बर्बाद होगा। इसीलिए आपके टाइम को भी इम्पोर्टेंट समझकर और मैं अपने टाइम को भी इम्पोर्टेंट समझकर मैं अपने ज़ुबान से ही तशरीह कर दे रही हूँ और आप लोगों को बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। देखिए, इस, इस पार्ट में क्या होता है कि gulam hamdani mashafi ना एक मतलब लड़के के बारे में बता रहे हैं। दिल्ली में वो बहुत ही एक लड़का रहता था जो कि बहुत जवान और हसीन था और उसकी शादी हो गई थी, लेकिन बहुत ज़्यादा खूबसूरत था। उसके दिल में हमेशा इश्क और मोहब्बत ही रहता था। मतलब वो क्या था, इश्क के लिए भूखा था, मतलब वो हमेशा इश्क में ही डूबा रहता, मोहब्बत के गम में, ठीक है। तो उसकी शादी हो गई थी, वो इसलिए इश्क में डूबा रहता था क्योंकि जो उसकी बीवी थी ना वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी, मतलब बहुत ही ज़्यादा, ठीक है। वो कभी बाज़ार में जाती थी ना तो बाज़ार में सभी लोग देखकर उसको दंग रह जाते थे कि कोई इतना खूबसूरत कैसे हो सकता है, इतनी उसकी ज़्यादा बीवी खूबसूरत थी। और ये जो थे, जो लड़का था, मतलब जिसकी ये बीवी थी, वो खूबसूरत लड़की जिसकी ये बीवी थी, वो लड़का बाहर जाता, मतलब घर से बाज़ार में जाता, अभी दो कदम घर से बाहर निकलता ही नहीं कि उससे रहा नहीं जाता, फिर आ जाता घर में और अपनी बीवी को हमेशा दिन रात ताकते ही रहता था, ताकते ही रहता, ताकते ही रहता, मतलब कोई भी काम नहीं करता था, बस मतलब उसको ताकते ही रहता। और वो अपनी बीवी को कोई भी काम भी नहीं करने देता था, कोई भी टेंशन भी नहीं लेने देता था, ठीक है। उसकी बीवी कभी हंसती, कभी रोती, कभी खुश होती, कभी नाखुश होती, है ना। लेकिन जितना भी काम करना होता था ये अपनी बीवी का काम कर देता है, बस उसको बैठा कर गुड़िया की तरह रखता था, ठीक है। अब क्या हुआ, इन दोनों का मतलब वो भी ए, मतलब इस लड़के से मोहब्बत करती थी और वो लड़का भी मतलब उससे तो बहुत ज़्यादा चाहता था, ठीक है। तो इन दोनों का मतलब इतना ज़्यादा मोहब्बत इनके बीच बढ़ गया कि मतलब मौत भी देख कर ना मुस्कुरा रही थी कि अच्छा रुको रुको, ठीक है। तो लड़का मतलब उस अपनी खूबसूरत बीवी को काम नहीं करने देता था, हमेशा गुड़िया की तरह बैठा कर रखता था। अब वो मतलब काम नहीं करेगी तो उसके अंदर बीमारी हो, हो गई, मतलब वो इतना नाजुक हो गई थी, इतनी नर्म मतलब हो गई थी कि नरमी भी उस की मतलब बीवी से पनाह मांगता था, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा वो नाजुक हो गई थी। और नतीजा क्या हुआ, नतीजा यही हुआ कि जब वो काम नहीं करेगी तो उसके शरीर के अंदर बीमारी होगा। तो एक दिन बिस्तर पर वो गिर पड़ी और बहुत तेज़ उसका मतलब तबीयत ख़राब हो गया और बहुत तेज़ वो बीमार पड़ गई, ठीक है। उसकी माँ बहनें, पड़ोस वाले सभी लोग घबरा गए। कुछ लोग बोल रहे थे कि उसकी दिल की बीमारी है, कुछ लोग बोल रहे थे कि नहीं इसको नज़र लग गया है खूबसूरती की वजह से। लेकिन बात ये था कि वो काम ही नहीं करती थी, शरीर को एकदम मुलायम नाजुक बना कर रखी थी, तो क्या होगा, तबीयत तो ख़राब होगा ही, और एक दिन नतीजा ये हुआ कि वो इंतकाल कर गई, मर गई। ठीक है, तो ये कहानी तो यहीं पर ख़त्म होता है, मसनवी का ये टुकड़ा यहीं पर ख़त्म होता है। लेकिन आप लोगों को सीख क्या मिलती है? सीख ये मिलती है कि अपने शरीर को कभी भी सुकुवार नहीं बनाना चाहिए। सुकुवार मतलब समझते हैं, गांव के लोग, बूढ़े लोग बोलते हैं कि शरीर को सुकुवार नहीं बनाना चाहिए। सुकुवार का मतलब होता है नाजुक, मुलायम। शरीर को नाजुक मुलायम नहीं बनाना चाहिए, नहीं तो वही लड़की की तरह आपका भी हाल होगा, बिस्तर पर गिर जाएंगे और एक दिन टाइम बोल जाएंगे। ठीक है, तो शरीर को हमेशा फुर्ती में रखिए, एक्टिव रखिए शरीर को। ठीक है, तो इससे आप लोगों को क्या सीख मिलती है कि शरीर को सुकुवार नहीं बनाना चाहिए। ओके, अब चलिए ज़रा ये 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 तो मसनवी यहीं पर कंप्लीट होता है। अब इसके क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं और मैं निकालती हूँ चैप्टर नंबर 26, दरख्शा का बुक ले ले रही हूँ। चलिए, हाँ, तो स्टार्ट होता है मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न से। सबसे पहला सवाल है, मसफ़ी का पूरा नाम क्या था? तो मसफ़ी का पूरा नाम था gulam hamdani mashafi. ठीक है, दूसरा सवाल है, मसफ़ी की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो मसफ़ी की पैदाइश 1748 ईस्वी को अमरोहा नाम के जगह पर है, हुई, जो यूपी में है। ठीक है, तीसरा सवाल है, मसफ़ी के ज़ेर निसाब मसनवी का उन्वान बताइए। ठीक है, तो इसका उन्वान क्या हो सकता है? आगाज़ दास्तान। ठीक है, आगाज़ दास्तान लिख दीजिएगा, लिखिएगा इस तरह, मसफ़ी के ज़ेर निसाब मसनवी का उन्वान आगाज़ दास्तान है। ठीक है, दास्तान का ही ना आगाज़ हो रहा है, शुरुआत हो रहा है कहानी का। ठीक है, अब बात आती है मुख्तसर सवालात की, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, मसफ़ी की इब्तदाई ज़िंदगी का मुख्तसर जायज़ा लीजिए। मसफ़ी की उनके बारे में आप लोगों को उनकी शुरुआती ज़िंदगी के बारे में बताना है, उनका जायज़ा लेना है। ठीक है, दूसरा सवाल है, सिन्फ़ मसनवी पर 5 जुमले लिखिए। आप लोगों को बताना है कि मसनवी किसे कहते हैं, जो कि मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, जब मैं 24 चैप्टर पढ़ा रही थी उसी में बताई थी। ठीक है, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। वैसे मैं यहाँ पर हिंट दे दूँ, मसनवी मतलब उर्दू शायरी का एक सिन्फ़ है जिसमें दो दो मिसरे होते हैं, दो दो करके मिसरे होते हैं और हर मिसरे एक दूसरे के हम काफिया होते हैं। ठीक है, तीसरा सवाल है, मसफ़ी की शेरी तख्लीक़ात को लिखिए। मसफ़ी की शेरी तख्लीक़ात यानी कि वो शेर व शायरी उनकी एक्टिविटी को बताना है शेर व शायरी में। ठीक है, अब बात आती है तवील सवालात की, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, मसनवी की आगाज़ व इर्तिक़ाए पर रोशनी डालिए। मतलब मसनवी के का आगाज़ कैसे हुआ, शुरुआत कैसे हुआ, उसका विकास कैसे हुआ, ये आप लोगों को बताना है। ठीक है, दूसरा सवाल है, मसफ़ी की शायराना खसूसियात बयान कीजिए। मसफ़ी के बारे में उनकी शायराना खसूसियात, यानी कि वो शेर व शायरी लिखा करते थे, उसमें क्या विशेषता थी, क्या फीचर्स थी, ये आप लोगों को बताना है। हो गई क्लियर बात। इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 26 कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 27 स्टार्ट करेंगे और उसको भी और बेहतर तरीके से कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
तो यहाँ तक समझ में आ गया। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा, समझ में आया तो लाइक शेयर तो बनता है। लाइक कीजिए वीडियोस को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।